अगर तुम जानना चाहते हो कि लड़की तुम्हें प्यार करती है या नहीं, तो बस इन पांच इशारों की तरफ ध्यान दो। अगर लड़की तुम्हें पसंद करती है तो उसके बॉडी लैंग्वेज में ये बदलाव देखने में आता है। पहले तो वो तुमसे नज़र मिलाकर बात करने की कोशिश करती है। दूसरा, वो हंसती है जब उसकी नज़र तुम पर पड़ती है। तीसरा, वो तुमसे बात करने के बहाने ढूंढती है। चौथा, वो तुम्हारे सामने खुद को संवारती है। पांचवा, वो तुम्हें छूकर बात करती है। औरत हमेशा इशारों में बात करती है और मर्दों को इशारे समझ में नहीं आते, इसलिए बहुत मुश्किल होता है जब कोई लड़की तुम्हें इशारों में समझाना चाहती है कि वो तुमसे प्यार करती है। औरत अगर खुद आगे बढ़कर मर्द को प्रपोज करे तो उन औरत को गलत नज़र से देखा जाता है, उन्हें गलत समझा जाता है। इसीलिए सदियों से औरत अपनी बात को जाहिर करने के लिए इशारों का सहारा लेती है। अगर तुम औरत के इशारों को पढ़ पाओ तो समझोगे मर्द से ज़्यादा औरत रिश्ता बनाने के लिए तड़पती है, ज़रूरत औरत की ज़्यादा होती है। तो देख लेते हैं वो इशारे कौन से हैं जब लड़की तुम्हें पसंद करती है, जब वो तुम्हें प्यार करती है। औरत की खासियत होती है कि वो जो चाहती है वो उसे किसी भी कीमत पर हासिल करती है। अगर उसे कोई चीज़ सीधे सीधे ना मिले तो वो चालाकियां भी करती है। वो अलग अलग मर्दों को इशारे देती है कि मर्द समझ जाए। बहुत बार तो वो सिर्फ ऐसा इसीलिए करती है कि वो जानना चाहती है कि कौन से इशारे से क्या होता है। सो जब औरत किसी मर्द को पसंद करती है तो वो उसे इस तरह अपनी ओर आकर्षित करती है। अगर तुम जानना चाहते हो कि औरत तुमसे प्यार करती है या नहीं, या लड़की तुम्हें पसंद करती है या नहीं, तो वीडियो पूरा देखना। मर्द और औरत में एक फर्क होता है। मर्द का प्यार आंखों से शुरू होता है, वो उस औरत को पसंद करता है जो खूबसूरत हो, अच्छा रुतबा रखता हो। लेकिन औरत प्यार करती है अपने कानों से सुनकर। जी हाँ दोस्तों, औरत तुमसे प्यार करती है ये सुनकर कि तुम कैसे लड़के हो, तुम्हारे बारे में चर्चा क्या है, लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं, उसकी सहेलियां तुम्हारे बारे में क्या बात करती हैं। औरत तुम्हें पसंद करती है तो वो पहले तुम्हें देखती रहती है, घूरती रहती है। वो तुम्हारे बारे में सुनकर ही तुमसे प्यार करने लगती है। लेकिन अभी वो तुम्हें जीवन साथी की तरह नहीं मानती, वो उसके पहले तुम्हें चेक करेगी। सो औरत ने जो तुम्हारे बारे में सुना है वो सही है या नहीं, इस बात को जानने के लिए वो तुम्हें घूरेगी, तुम्हारी तरफ देखती रहेगी। लेकिन लड़के यहाँ एक गलती करते हैं, औरत को इम्प्रेस करने के लिए उल्टे सीधे हरकत करते हैं। अरे भाई, वो पहले से इम्प्रेस है, उसके सामने उल्टी सीधे हरकत मत करो, बनी बनाई बात मत बिगाड़ो। वो तुम्हें वैसा देखना चाहती है जैसा उसे तुम्हारे बारे में सुना है, सो नेचुरल रहो। दूसरा है, औरत तुम्हें अपने आंखों से घूरने के बाद वो अपनी अदाएं दिखाती है। वो अपने आंखों से इशारे करेगी, आंखें मटकाएगी, अपने होठों को दांत से काटेगी या अपने लटों को चेहरे से हटाकर कानों के पीछे रखेगी। वो देखना चाहती है क्या तुम उसके अदाओं से घायल होते हो, लड़के तो औरत के अदाएं देखकर पागल हो जाते हैं, वो उसके पीछे ही पड़े जाते हैं और जैसे ही तुम उसके पीछे पड़ते हो वो औरत तुमसे दूर हो जाती है। तीसरा इशारा है शर्माना। जब औरत तुम्हें अपने अदाओं से हासिल नहीं कर पाती तो वो अपना ब्रह्मास्त्र सामने लाती है। वो खुद को तुमसे कमजोर दिखाने की कोशिश करती है। मर्द को दबी हुई, कमजोर या विद्रोह ना करने वाली औरत पसंद होती है। मर्द ऐसे औरतों को आसान शिकार समझते हैं। औरत इसी बात को जानती है और वो खुद को तुम्हारे सामने बेचारी दिखाती है, तुम्हारे सामने उदास होती है, हंसी में भी गम छुपाती है, तुमसे थोड़ा दूर जाती है, छुपती है या शर्मा कर खुद के चेहरे को छुपा लेती है। जरूरी नहीं है कि वो एक के बाद एक इशारे दे, हो सकता है वो पहले ही तुम्हारे सामने शर्मा कर अपना चेहरा छुपा ले। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर करो। कोई सवाल हो तो वेबसाइट विजिट करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका समय बहुत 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 ही अच्छा हो। खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। Bye bye.